Hello students, this video is for the third class students of Unique Public School रहिया Students, आज हम करेंगे chapter first numbers की exercise 1.5 का sum number first का first part and second part So sum first जो है, हो है, write the largest number and the smallest number using the given digits Students, तो sum number first में हमें क्या करना है students, जैसे ये first part में हमें digit given है 2, 3, 5, 7 and 9, तो इसका हमें क्या करना है, in digit को use करके largest number and smallest number को बनाना है ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, the largest number, तो जब हम in digit को use करके largest number को बनाएंगे तो सबसे पहले हम क्या कौन सा digit लिखेंगे, greatest number, तो in total 5 digits में कौन सा digit greatest है, 9 तो जो 9 है, in sub में से क्या है, बड़ा है, तो सबसे पहले आए जाएगा, the largest number is हमें number बनाना है, तो first place पर क्या आजाएगा, left hand side से, 9, क्योंकि 9 जो है, in sub में से क्या है, greatest है अब next, 9 को छोड़ कर, in sub में से जो greatest digit है, वो कौन सा है, 7 है, तो यहाँ पर आजाएगा, 7 next आएगा 7, second number पर, अब next 7 को छोड़ कर, कौन सा digit बड़ा है, 5, अब यहाँ पर आजाएगा, 5 next कौन सा है, in 2, digit में से कौन सा, digit greatest है, 3, और last है, 2 तो यह जो number बन गया, हमारा largest number बन गया, क्या बना है 97,532, यह है, greatest, largest number, अब हमें कौन सा number बनाएगा, smallest number, the smallest, the smallest number is, तो जब हम smallest number बनाएगे, इन digit को यूज करके, तो क्या होगा, पहले smallest number आएगा, ठीक है, फिर उससे, बड़ा, उससे, बड़ा, जैसे, इन सभी digit में कौन सा, digit जो smallest है, वो है, 2, उसके बाद, 2 को छोड़कर, इन digit में कौन सा, digit जो है, smallest है, वो है, 3, next इन में से smallest digit है, 5, next है 7, next है, 9, तो smallest number बनाएगे, 23,579, अब next जो पार्ट है, वो है, उन में जो digit है, वो कौन से है, 3, 0, 1, 7, 8, तो इसका भी हमें कौन सा number सबसे पहले बनाना है, the largest number, तो इसमें भी हम क्या सबसे पहले आएगा, पहले हम greatest digit चूज़ करेंगे, वो है 8, अब 8 को शोड़कर, कौन सा digit जो है, greatest है, वो है 7, next है 3, next 1, and last, 0, तो जो largest number बना है, 87,310, अब next हमें बनाना है, the smallest number, the smallest number is, तो जब हमें students smallest number बनाना है, तो हमें यहाँ पर यह याद रखना है, कि जब हम smallest number बनाएंगे, तो जैसे यह digit है, इन में से सबसे smallest जो digit हो है, 0, तो पहले हम 0 नहीं लिखेंगे, 0 को छोड़कर, इन जीरो को पहले अगर हम छोड़कर, जो बाकी के digit है, जैसे 3, 1, 7, 8, इन में से जो smallest digit है, पहले वो लिखेंगे, यह जैसे कौन सा smallest digit है, 0 को छोड़कर, 1, तो पहले हमने लिख दिया 1, अब next लिखेंगे, 0, ठीक है, 1, 1 को भी यूज कर लिया, और 0 को भी यूज कर लिया, नेक्स्ट है, जो smallest digit है, इन तीनों में से 3, 7, 8 में से कौन सा है, 3, यहाँ पहले लिख दिया 3, और next है, इन दोनों digit में कौन सा digit, smallest है, 7, 7, next है, 8, तो यह दिखिए, अब हमारा smallest number भी बन गया, smallest number हमारा है, 10,378, तो students, exercise 1.5 के वस्ट सामिश, जितने भी next part है, वो सभी हम ऐसे ही solve करेंगे, thank you.